नमस्कार, GoodMorningIndia में आपका बहुत स्वागत है। आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। देश में एक बार फिर से कोरोना के आंकड़े डरा रहे हैं। महाराष्ट्र में कोरोना के नए मामले इस साल के रोज नए रिकॉर्ड बना रहे हैं। पिछले 24 घंटे में कोरोना के 23,000 से ज्यादा नए मामले सामने आए। दूसरी तरफ केंद्र से हालात परखने आई टीम ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि राज्य में कोरोना फैलने से रोकने के लिए जरूरी कदम नहीं उठाए जा रहे। अगर महाराष्ट्र में कोरोना के मामले बढ़ते ही यही रफ्तार रही तो हालात बेकाबू होते हुए वक्त नहीं लगेगा। वॉइस ओवर। बढ़ते खतरे को देख महाराष्ट्र सरकार ने कई जिलों में पाबंदियों को बढ़ा दिया है। महाराष्ट्र के दो शहर नागपुर में लोगों के इस रवैये के चलते लॉकडाउन फैल रहा है। 15 मार्च से 21 मार्च तक लॉकडाउन लगाया गया था। प्रशासन ने फैसला लिया है कि दोपहर 1 बजे के बाद सब्जी, राशन, डेली नीड्स, मांस सहित सभी दुकानें बंद रहेंगी। सिर्फ दवाइयों की दुकान खोलने की इजाजत दी गई है। महाराष्ट्र की हालत देखकर केंद्र ने राज्य सरकार को कड़ी चेतावनी देते हुए कहा है कि आने वाले महीनों में खराब से खराब हालात के लिए तैयार रहें। कंटेनमेंट स्ट्रेटजी पर फोकस किया जाए। कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग, टेस्टिंग, आइसोलेट करने और कॉन्टैक्ट को क्वारंटीन करने के लिए बहुत कम प्रयास हो रहे हैं। ग्रामीण और शहरी इलाकों में लोग कोरोना गाइडलाइंस का पालन नहीं कर रहे। कोरोना से राहत पाने का एकमात्र उपाय वैक्सीनेशन है। देश भर में सबसे ज्यादा कोरोना प्रभावित 10 जिलों में से 8 महाराष्ट्र के हैं। और GoodMorningIndia में अगली खबर का रुख करेंगे। सीएम तीरथ सिंह रावत ने एक विवादित बयान दिया और राजनीतिक जगत से लेकर बॉलीवुड गलियारों में चर्चाएं गर्म हो गईं। दरअसल उत्तराखंड के सीएम तीरथ सिंह रावत ने बयान दिया था कि रिप्ड जीन्स हमारे समाज के टूटने का मार्ग प्रशस्त कर रही है। वहीं अमिताभ बच्चन की नातिन नव्या ने सीएम के इस बयान पर नाराजगी जाहिर की है। इसको लेकर उन्होंने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक स्टोरी शेयर की और कहा कि हमारे कपड़े बदलने से पहले अपनी मानसिकता बदलिए। नव्या ने सोशल मीडिया पर सीएम के इस बयान का स्क्रीनशॉट शेयर करते हुए लिखा है, हमारे कपड़े बदलने से पहले अपनी मानसिकता बदलिए, क्योंकि यहाँ हैरान करने वाली चीज सिर्फ ऐसे मैसेज और कमेंट्स हैं जिन्हें समाज में भेजा जा रहा है। इसके साथ ही नव्या ने एक गुस्से वाली इमोजी भी बनाई है। नव्या बोली, गर्व से पहनूंगी रिप जीन्स। नव्या ने अपनी बात को पूरा करते हुए आगे कहा है कि क्या सीएम हमें सही माहौल दे सकते हैं। इसके अलावा नव्या ने एक दूसरी स्टोरी में अपनी रिप्ड जीन्स पहने हुए एक फोटो भी शेयर की और लिखा कि मैं अपनी रिप्ड जीन्स पहनूंगी, thank you, और मैं इस जीन्स को गर्व से पहनूंगी। दरअसल उत्तराखंड के सीएम हाल ही में नशीले पदार्थों पर हो रही एक वर्कशॉप अटेंड करने के लिए पहुंचे थे, जहां उन्होंने अपने संबोधन में कहा है कि रिप्ड जीन्स हमारे समाज के टूटने का मार्ग प्रशस्त कर रही है। इससे हम हमारे समाज के बच्चों को एक गलत उदाहरण दे रहे हैं जो उन्हें गलत रास्ते पर ही लेकर जाएगा। उन्होंने कहा कि हम अपने बच्चों को कैंची से संस्कार दे रहे हैं।
बंगाल के सियासी घमासान में आज नजर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के भाषण पर होगी, क्योंकि चुनाव तारीखों के ऐलान के बाद आज पहली बार उनकी रैली होगी। ममता के तीखे तेवर के बीच आज बंगाल की धरती पर पीएम मोदी की रैली होगी, तो हर किसी की नजर इस बात पर होगी कि पीएम ममता के आरोपों पर क्या जवाब देते हैं। पीएम मोदी पुरुलिया में सुबह 11 बजे रैली करेंगी। ये रैली पहले 20 मार्च को होनी थी, लेकिन अब इसे दो दिन पहले आयोजित किया जा रहा है। पहले चरण के चुनाव में बीजेपी के पक्ष में माहौल बनाए रखने के मकसद से पीएम के कार्यक्रमों में बदलाव किया गया है। पहले चरण की 30 सीटों पर 27 मार्च को वोट डाले जाएंगे। पीएम मोदी आज असम के करीमगंज में भी रैली करेंगे, लेकिन उससे पहले बंगाल की धरती पर ही सियासी हलचल दिखेगी। वहीं बंगाल के मेदिनीपुर में ममता बनर्जी एक के बाद एक तीन रैलियां करेंगी। ममता को चुनौती दे रहे शुभेंदु अधिकारी नंदीग्राम में चुनाव प्रचार करेंगे। नंदीग्राम के गोकुल नगर में शुभेंदु अधिकारी एक किसान के घर पर भोजन भी करेंगे। दोपहर बारह बजे गरबेटा के अमलौसौली इंद्र नारायण हाई स्कूल ग्राउंड में रैली होगी। दोपहर डेढ़ बजे केशरी के केशरी सेंट्रल बस स्टैंड के पास और दोपहर तीन बजे खड़गपुर के कलाईकुंडा सीमेंट डंप ग्राउंड में नंदीग्राम में शुभेंदु अधिकारी का कार्यक्रम होगा। आज शुभेंदु अधिकारी नंदीग्राम में चुनाव प्रचार करेंगे, यहां लोगों से जनसंपर्क करेंगे और गोकुल में किसान के घर पर दोपहर का भोजन भी करेंगे। सुबह साढ़े दस बजे से ग्यारह बजे तक सोनाचूड़ा में लोगों से बात कर जनसंपर्क साधेंगे। सुबह साढ़े ग्यारह बजे से दोपहर साढ़े बारह बजे तक कालीचरणपुर में जनसंपर्क करेंगे। दोपहर साढ़े बारह बजे के बाद से एक किसान परिवार के साथ उनके घर पर दोपहर का भोजन करेंगे। GoodMorningIndia की खबरों में फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिए Newz World India के साथ।